Previous year question paper 2023 class 10th chapter fifth. Chapter fifth जो है arithmetic progression. Arithmetic progression से पहले चार चैप्टर के वीडियो बना देंगे, अगर आपने नहीं देखा प्लेलिस्ट में जाइए, वन बाय वन करके हर एक चैप्टर की वीडियो देखिए। जितने भी क्वेश्चन 2023 में पूछे गए थे सबका डिटेल एक्सप्लेनेशन और बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ समझाया गया, आपको बहुत ही मजा आने वाला है। चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। Hello everyone, welcome to Challenger Classes. अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि how many terms are there in AP whose first term and fifth terms, fifth term दिया हुआ, फर्स्ट टर्म क्या दिया हुआ माइनस फोर्टीन दिया हुआ, ए की वैल्यू दिया हुआ माइनस फोर्टीन, और, और जो इसका फिफ्थ टर्म दिया हुआ, फिफ्थ टर्म दिया हुआ है, फिफ्थ टर्म है वो किसके बराबर दिया हुआ टू के बराबर। और हमें क्या फाइंड कर, और इसका लास्ट टर्म भी दिया हुआ है, ए एन की वैल्यू भी दिया हुआ, ए एन की वैल्यू कितना दिया हुआ, ए एन की वैल्यू सिक्सटी टू दिया हुआ, ठीक है। तो इसमें पूछा गया कितने टर्म्स ऐसे हैं जो एपी में है, उसका फर्स्ट टर्म और फिफ्थ टर्म दिया गया था respectively and the last term is 62, और इसका लास्ट टर्म क्या है 62 है। तो चलिए चेक करते हैं, हम सारे चीजों लेके करते हैं कि कितने टर्म आते हैं और इसका लास्ट टर्म भी निकालते हैं सारी वैल्यू को। अच्छा, इससे हमें पहले इन दोनों इक्वेशन जो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से हम क्या करते हैं, from, from first and, and second, इन दोनों का यूज करें तो इसको क्या लिख सकते हैं, दो ए एन का फॉर्मूला जो होता है a plus n minus one d होता है, ठीक है। एन की वैल्यू अगर फाइव पुट करोगे तो यहाँ ए फाइव जो आएगा वो ए प्लस इसमें से एक माइनस करोगे तो फोर डी के बराबर आ जाएगा। तो यही ए प्लस फोर डी जो बराबर है वो किसके बराबर हो, टू के बराबर। और ए की वैल्यू पहले से पता आपको fourteen plus four d equal to two है, उसको उधर ले जाइए, माइनस फोर्टीन है उधर ले जाओगे तो प्लस में आ जाएगा, तो टू प्लस फोर्टीन हो जाएगा, तो फोर की वैल्यू कितना आ गया, ये four d equal to sixteen आ गया, और डी की वैल्यू कितना आ जाएगा, सिक्सटीन डिवाइड बाई फोर करेंगे तो ये आ जाएगा फोर, आंसर आएगा कितना आएगा फोर आ जाएगा। तो डी की वैल्यू मिल गया, ए की वैल्यू मिल गया। अब हमें चेक करना है कि यहां से हमें एन की वैल्यू निकालना है, किसकी वैल्यू निकालना है कि एन की वैल्यू निकालना है। तो ए एन का फॉर्मूला लगाते हैं, a n equal to a plus n minus one d. देखो ध्यान से, हमने डी निकाल लिया, ए निकाल लिया, ए एन पता है, ए एन से हमें निकल जाएगा। अब ए एन की वैल्यू कितना आ गया सिक्सटी टू हो गया, सिक्सटी टू, ए की वैल्यू कितना है minus fourteen plus n minus one d, d की वैल्यू कितना आया, डी की वैल्यू आया फोर, कितना आया फोर आया। तो माइनस फोर्टीन को इधर ले जाते हैं तो सिक्सटी टू प्लस क्या आ जाएगा फोर्टीन हो जाएगा, और इधर फोर एन माइनस वन हो जाएगा। इसको सॉल्व करोगे तो सिक्स और यहाँ हो जाएगा seventy six equal to four n minus one हो गया। अब ये फोर को इधर डिवाइड कर दीजिए, अगर फोर को इधर, इधर मल्टीप्लाई में तो इधर डिवाइड में आएगा, तो हम इसको फोर से डिवाइड कर लेते हैं, इससे कैंसिल करिए, फोर वन जा फोर और फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, इधर एन माइनस वन, तो एन की वैल्यू इधर भेजिए, नाइनटीन प्लस क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो एन की वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी, तो एन की वैल्यू क्या मिल गया, ट्वेंटी। तो एन की वैल्यू ट्वेंटी मतलब यहाँ जितने ये एन की वैल्यू जो निकालने के लिए हमें क्या क्या चीजों का जरूरत पड़ा वो चीज ध्यान रखना कि ए ए एन का भी जरूरत पड़ा, ए का जरूरत पड़ा और डी का पड़ा। अगर ये तीन चीज नहीं होते तो आपको ये एन की वैल्यू नहीं निकलता। तो इसीलिए हमें सबसे पहले इन दोनों इक्वेशन का यूज करके हमने डी की वैल्यू निकाला और डी के वैल्यू से हमने इससे क्या करा, ए एन में पुट करके सारी वैल्यू को सॉल्व कर लिया जो हमें एन की वैल्यू के लिए जरूरत था। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। इससे पहले आपको अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा तो आप एक कमेंट करना ना भूलें और इस क्वेश्चन को अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।